Welcome to IDEA CLASSES. आज 10 जनवरी है। 10 जनवरी का कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर मैं कराऊंगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एक से देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, तेलंगाना उच्च न्यायालय के पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो हिमा कोहली को। दिल्ली उच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश जस्टिस हिमा कोहली को तेलंगाना उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। सात जनवरी 2021 को उन्होंने तेलंगाना के राज्यपाल डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन द्वारा पद की शपथ ली। उन्होंने मुख्य न्यायाधीश राघवेंद्र सिंह चौहान का स्थान लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेफ बेजोस की संपत्ति को पार करने वाला दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति बना दी बनाया गया है। तो कौन सा है? तो एलोन मस्क। टेस्ला के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ एलोन मस्क के स्वामित्व वाली संपत्ति ने जेफ बेजोस की संपत्ति को पीछे छोड़ते हुए एलोन मस्क की दुनिया की सबसे अमीर व्यक्ति बना दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संगठन ने वैश्विक खाद्य मूल्य सूचकांक जारी किया किया है? तो कौन सा है? तो खाद्य और कृषि संगठन। खाद्य और कृषि संगठन द्वारा हाल ही में वैश्विक खाद्य मूल्य सूचकांक जारी किया गया है। खाद्य मूल्य सूचकांक खाद्य और कृषि संगठन द्वारा अनाज, मांस, तिलहन, चीनी और डेयरी उत्पादकों की एक टोकरी की कीमत में मासिक परिवर्तन उपयोग करके मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा मामला संविधान के बुनियादी संरचना के हिस्से के रूप में न्यायिक समीक्षा को परिभाषित परिभाषित करता है? तो कौन सा है? तो इंदिरा गांधी बनाम राज नारायण मामला। इंदिरा गांधी बनाम राज नारायण मामले में संविधान के मूल्य संरचना के हिस्से के रूप में सुप्रीम कोर्ट द्वारा न्यायिक समीक्षा को कहा गया है। न्यायिक समीक्षा विधायकी अधिनियम और कार्यपालिका के अध्यादेशों की संवैधानिकता की जांच हेतु न्यायपालिका की शक्ति है जो केंद्र एवं राज्य सरकारों पर लागू होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जल निकाय कतर और सऊदी अरब को अलग करता है? तो कौन सा है? तो फारस की खाड़ी। कतर और सऊदी अरब के मध्य पूर्व देश फारस की खाड़ी को अलग हुए हैं। फारस की खाड़ी अरब सागर का एक विस्तार है और Saudi Arab, Iran, Qatar, Iraq, Bahrain, Kuwait, Oman, संयुक्त अरब अमीरात के देशों की सीमाओं का विस्तार करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा शुरू की गई लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर कितने अंकीय संख्या है? तो 20। भारतीय reserve bank legal entity identifier की शुरुआत की है। एक बीस अंकीय संख्या है जिसका उपयोग दुनिया भर के वित्तीय लेन देन के लिए विशिष्ट रूप से पार्टियों की पहचान करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो दिवसीय एशियाई वाटर बर्ड जनगणना 2020 की किस राज्य में शुरू किया गया? तो कौन सा राज्य है? तो Andhra Pradesh. Bombay national history society ने विशेषज्ञों के निर्देशन में आंध्र प्रदेश में दो दिवसीय एशियाई वाटर बर्ड जनगणना 2020 शुरू की गई है। यह एक नागरिक विज्ञान कार्यक्रम है और इसे एशियाई वाटर बर्ड सेंसर के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की पहली संसद के रूप में संदर्भित अनुभव मंडप की नींव किस राज्य में रखी गई? तो कौन सा राज्य है? तो कर्नाटक। विश्व की पहली संसद कहे जाने वाले अनुभव मंडप की आधारशिला कर्नाटक राज्य में रखी गई है। इसका निर्माण वास्तुकला के कल्याण चालुक्य शैली में किया जाएगा। न्यू अनुभव मंडप यह 7.5 एकड़ भूमि में बनी छह मंजिला की संरचना होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रवासी भारतीय दिवस का विषय क्या है? तो क्या है? तो कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत। सोलहवें प्रवासी भारतीय दिवस कन्वेंशन 2021 का विषय कंट्रीब्यूटिंग टू आत्मनिर्भर भारत है। प्रवासी भारतीय दिवस भारत के विकास, प्रवासी भारतीय समुदाय का योगदान का चिन्हित करने के लिए प्रतिवर्ष 9 जनवरी को मनाया जाता है। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट अवश्य करें। अगर हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य अवश्य अवश्य।